Chhattisgarh में बीते चार साल में जो कुछ हुआ, इससे फिर सिद्ध हुआ है कि Congress के कोर कोर में
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी Chhattisgarh की राजधानी Raipur पहुंचे, जहां उन्होंने एक जनसभा को संबोधित किया और Congress पर जमकर हमला किया। पीएम ने यहां 7600 करोड़ रुपए की परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास किया। पीएम ने यहां लोगों को भी संबोधित किया। अपने संबोधन में उन्होंने विपक्ष पर निशाना साधा। पीएम ने कहा कि जो गलत करेगा वो बचेगा नहीं।
करप्शन के बिना Congress सांस भी नहीं ले सकती।
Congress के लिए Chhattisgarh ATM है।
कि Congress के कोर कोर में करप्शन है। करप्शन के बिना Congress सांस भी नहीं ले सकती। करप्शन Congress की सबसे बड़ी विचारधारा है। जब मैं कहता हूं कि Congress करप्शन की, कमीशन खोरी की गारंटी है, तो कुछ लोग नाराज हो जाते हैं। पानी पी पी कर कोसते थे, वे आज साथ आने के बहाने खोजने लगे हैं।
साथ ही pm modi ने लोकसभा चुनाव के लिए विपक्षी दलों के एक साथ आने पर निशाना साधा। pm modi ने महागठबंधन को लेकर कहा कि अगर वो करप्शन की गारंटी है तो पीएम उनके खिलाफ कार्रवाई की गारंटी है।
उनको लगता है जो एक दूसरे को पानी पी पी कर कोसते थे, वे आज साथ आने के बहाने खोजने लगे हैं। उनको लगता है कि ऐसा करने से वे मोदी को डरा पाएंगे, मोदी को डिगा पाएंगे। ये लोग मेरे पीछे पड़ेंगे, मेरी कब्र खोदने की धमकी दे देंगे, मेरे खिलाफ साजिशें रचेंगे, लेकिन उन्हें पता नहीं है जो डर जाए वो मोदी नहीं हो सकता। Chhattisgarh के विकास के लिए बहुत ही अहम है,
आगे प्रधानमंत्री ने कहा कि पिछले 9 सालों में Chhattisgarh के हजारों आदिवासी गांव में प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना के तहत सड़कें पहुंची हैं।
लेकिन Chhattisgarh के विकास के सामने अगले 25 साल Chhattisgarh के विकास के लिए बहुत ही अहम है, लेकिन Chhattisgarh के विकास के सामने एक बहुत बड़ा पंजा दीवार बनके खड़ा हो गया है। ये Congress का पंजा है। ये पंजा आपसे आपका हक छीन रहा है। अगले 25 साल
बता दें, pm modi 7 से 8 जुलाई को 4 राज्यों के दौरे पर हैं।
Chhattisgarh के विकास के लिए बहुत ही अहम है,
वो इन 4 राज्यों को 50,000 करोड़ रुपए की योजनाओं की सौगात देंगे। pm modi ने 7 जुलाई को Chhattisgarh और उत्तर प्रदेश का दौरा किया, जबकि 8 जुलाई को तेलंगाना और राजस्थान के दौरा पर जाएंगे।
लेकिन Chhattisgarh के विकास के सामने कोर में करप्शन है। करप्शन।